गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़े कई ऐसे प्रसंग हैं, जिनमें सुखी जीवन और सफलता पाने के सूत्र छिपे हैं। अगर इन सूत्रों को जीवन में उतार लिया जाए, तो हम कई परेशानियों से बच सकते हैं, और अपने में किसी भी लक्ष तक पहुँच सकते हैं। ऐसे ही, आज हम आपको उनके जीवन से जुड़ा एक ऐसा प्रसंग बताने जा रहे हैं, जिसमें बताया गया है कि आप अपनी लाइफ में कैसे सफल हो सकेंगे। सफलता शब्द हर किसी को लुभाती है और हर कोई सफलता को प्राप्त करना चाहता है, लेकिन सफलता हर किसी को नहीं मिल पाती। लेकिन आपने सोचा है कि आखिर इसका कारण क्या है, इसका जवाब आपको गौतम बुध के जीवन से जुड़ी इस कहानी से मिलेगा। इस कहानी के माध्यम से आप यह जान पाएंगे कि सफलता के लिए किये जाने वाले प्रयासों में हमसे कहां चूक हो जाती है, जिस कारण असफलता का सामना करना पड़ता है। एक बार गौतम बुध अपने भिक्षूओं के साथ एक गाव से गुजर रहे थे। उस गाव में पानी की व्यवस्था न होने के कारण लोग परिशान थे। गाव के लोगों को पानी लाने के लिए बहुत दूर जाना पड़ता था। गाव के निकट बहुत बड़ा मैद जिसमें छोटे छोटे बहुत सारे गड़े खुदे हुए थे। एक भिक्षू ने अपनी जिज्ञासा को शांत करने के लिए गौतम बुध से पूछा कि गाव के इस मैदान में जो इतने सारे गड़े खुदे हुए हैं आखिर उनका क्या उपयोग है। बुध ने मुस्क उसे ही भिक्षू उन गंड़ों में पानी ढूनने लगता है। लेकिन उसे पानी की बून भी नहीं मलती। फिर वह गौतम बुध से कहता है कि इन गड़ों में तो पानी ही नहीं है। गौतम बुध कहते हैं तुम्हें वहां लोगों की भीड दिख रही है। वे सभी लेकिन गाव में ऐसा कोई नहीं है जो पानी को ढूंड सके भिक्षु को बुद्ध की बात समझ नहीं आती तब गौतम बुद्ध कहते हैं गाव के लोगों ने पानी की खोज में ही मैदान में इतने सारे गड़े तो कर दिये हैं लेकिन इसके बावजूद उन्हें पानी प्राप्त नहीं हुआ तुम जानते हो ऐसा क्यों इसका कारण यह है कि समस्या के समाधान के लिए सही जगह परिश्रम नहीं की गई है यदि गाव के लोग अलग-अलग कई गड़े करने के बजाए सही दिशा में केवल एक गड़ा ही करते जो की सौ गड़ों के बराबर होता तो इन्हें अवश्य ही पानी मिल जाता गौतम बुद्ध से जुड़ी इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि मनुष्य का मन भी ठीक इसी तरह से सौ दिशाओं में भागता है लेकिन यदि मन को एक दिशा में केंद्रित कर काम किया जाए तो लक्ष तक अवश्य ही पहुँचा जा सकता है और सफलता भी प्राप्त की जा सकती है असफलता का कारण मन का चारों और भटक नहीं है दोस्तों अगर ऐसी ही प्रेरणा दायक कहानिया सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल बोधिग्यान को सब्सक्राइब करे ले नमो बुधाय